हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू मैं चैनल, अगर आप भी इंस्टा प्रो डाउनलोड करना चाहते हैं, इंस्टा प्रो यूज करना चाहते हैं, तो इस वीडियो मैं आपको असान तरीका बताने वाला हूँ, तो इंस्टा प्रो क्या है, जैसे आप GB WhatsApp यूज करते हैं, ओफ आप मज़ा ले सकते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, इस वीडियो मैं आपको बहुत ही असान तरीका बताने वाला हूँ, क्योंकि बहुत सारे वीडियो मैं आपने देखा होगा, इंस्टा प्रो डाउनलोड करने के लिए गए होंगे, तो बहुत सारे लिंक बताया जाता है, इधर उधर आप डाउनलोड करने जाते हैं, किलिक करते हैं, दूसरा एप डाउनलोड हो जाता है, तो इस वीडियो मैं आपको रियल तरीका बताने वाला हूँ, इंस्टा प्रो डाउनलोड करने का, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो वस सबसे पहले आपको अपने फोन में Chrome Browser को Open कर लेना है फिर यहां सर्च बार पे किलिक करके यहां पे जैसे मैं लिखने वाला हूँ आपको वैसे ही लिखना है तो यहां पे लिखना है Insta Pro Latest Version Download Link Insta Pro Latest Version Download Link लिखके यहां पे सर्च कर देना है फिर यहां पे इस तरीके से Interface आजाएगा बहुत सारा Website Link देखने को मिल जाएगा उपर में तो यहां पे आपको किसी भी Link पे Touch नहीं करना है यहां पे आपको सीधा नीचे जाना है जो नाम बताऊंगा उसी Link पे आपको किलिक करना है तो यहां पे और नीचे जाना है और नीचे जाना है और नीचे आएंगे तो यहां पे आप देखेंगे apkmodgate.com लिखा होगा यह वाला Website Real है यहां से Real Insta Pro डव्लोड कर सकते हो तो इस Website पे आपको इस Link पे आपको किलिक करना है इस Link पे जैसे ही आप किलिक करेंगे तो यहां पे आपको देखेंगे मिल जाएगा Insta Pro का latest version यहां पे यह 99 MB का है और इसका version है B11.20 तो अभी इसको डव्लोड करना है तो यहां पे डव्लोड apk लिखा होगा जो की 99 MB का है यहां पे डव्लोड apk पे आपको किलिक कर देना है फिर यहां पे add आजाएगा तो यहां पे add पे किलिक करके add को हटा लेना है अब यहां पे timer स्टार्ट हो जाएगा तो यहां से आपको 5-6 second का wait करना है उसके बाद download link आपको मिलने वाला है तो यहां पे देख सकतो बहुत सारा यहां पे version आ गया अब यहां पे कौन सा version आपको download करना है तो यह वाला जो second number पे है उसी version को download करना है यहां पे नीचे बहुत सारा old version भी है new version भी है तो यहां से आपको यह दूसरे नमर पे जो version आपको देखने को मिल रहा B11.20 इसको download करना है इस पर click कर देना अब यहाँ पर इस तरीके से open होगा आएगा यहाँ पर देखने को मिलेगा यहाँ पर दूसरा app आपको देखने को मिलेगा तो इस app को install नहीं करना है आपको अच्छे तरीके से ठीक से तब ही download करना है नाम पढ़के तो यहाँ फिर से click करते हैं एक बार second number वाले link पे तो आप देख सकते हूँ यहाँ पे इंस्टा पुरो भी 11.20 यहाँ पे name देखने को मिल रहा तो इसको download करना है अब download anyway लिखा है तो download anyway पे click कर देना है अब यहाँ पे download भी complete हो गया क्योंकि 5G है हमारा जी ओ 5G तो बहुत जल्दी यह download हो गया अब यहाँ पे open पे click कर देते हैं फिर update आजाएगा अब यहाँ update पे click कर देना update पे click करोगे तो यहाँ पे installing शुरू हो जाएगा यहाँ पे install complete हो गया अब यहाँ पे open पे click कर देना है open पे click करेंगे तो यहाँ पे इस तरीके से interface आजाएगा अब यहाँ पे आपको क्या करना है अपना email id या username आपका जो भी होगा और password जो होगा enter कर देना है और login पे click कर देना है फिर आपका account login हो जाएगा जो भी आप पहले से account यूज करते होंगे तो यहाँ पे आपका login हो जाएगा अब इस तरीके से interface आएगा यहाँ पे x pro download करने को बुलेगा तो download भी कर सकते हो ignore भी कर सकते हो और यहाँ पे file को allow कर देना attention आएगा follow developer आएगा तो इस तरीके से आप follow भी कर सकते हो तो कुछ इस तरीके से insta pro का interface होने वाला है यहाँ से dark mode को activate कर सकते हो bright mode को activate कर सकते हो यहाँ पे बहुत सारे advance feature आपको देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पे आओगे तो आपको देखने को मिल जाएगा सारा कुछ यहाँ पे advance feature तो अगर आप जानना चाहते हो advance feature के बारे में तो comment में लिखना मैं A to Z वीडियो बना दूँगा insta pro setting के बारे में तो इस तरीके से आप बहुत असान तरीके से insta pro को download कर सकते हो latest version इसका direct file भी दे दूँगा मैं अपने टेलिग्राम चैनल पे वीडियो बसंदा है तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बाई बाई टिक